हलो दोस्तो नमस्कार प्रॉफिट गुरु चैनल में एक बाद नए मार्केट अप्डेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं तो दोस्तो डेली बेसिक के तरह आज भी दो बैतिरिंगी स्टॉक लेका हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तो जैसे कि हमारा जो मार्केट है वो आज की डिट में आदे परसंट की तेज़ी के साथ 17,622 पर क्लोज हुआ है और वहीं पर देखेंगे तो 35 स्टॉक ऐसे थे जो मार्केट के वो पोजिटिव देखने को मिले 15 स्टॉक हमें नेगिटिव देखने को मिल रहे हैं इसमें से आप टॉप गिनर की लिस्ट यहां पर देख सकते हैं साथ में दोस्तो आप टॉप लोजर की लिस्ट भी आपर देखके चल सकते हैं थो इनी में सह आप लुगों के लिए 2 भैपरिंग स्टॉक है जो कलकी देट में आपको जोधार performance देने वाले हैं तो जो हमारा First स्टॉक है सबसे पहले उसको देख लेते हैं तो दोस्तो जो हमारा First स्टॉक है उसका नाम है तो यहां पर आप देख सकते हैं दूस्तो आईशेर मोटर का चार्ट पेटोन उपन किया है और पांच मिनिर का केंडल चार्ट अब आईशेर मोटर के अगर मैं बात करता हूं दोस्तो तो आज की डिट में बहुत अच्छी तरीके से स्टॉक उपर गया यहां से आप देख सकते हैं बहुत शांदा तरीके से लेकिन दोस्तो एक इंपोर्टेंट उसको रिजेक्शन पॉइंट यहां पर मिल गया जहां पर साइकलोजी नंबर भी है और एक रुकावर्ट का भीता जहां पर स्टॉक ने एक दिन पूरा ट्रेडिंग किया ठीके ना तो ज़्यादा उपर गया ना ज़्यादा नीचा है लास्ट के केंडल में भी आप देखें लास्ट के केंडल में भी बाइंग हुई लेकिन बाइंग में जैसे देखा कि वह 34 predict के लेबल के पास जा रहा है प्ठापट से ट्रेडर से ने दोस्तो क्या किया प्रॉफिट बुकिंग करना चालू आप दोस्तो सबसे बड़ी बात यह है कि stock 3600 रुपे के लेवल के नीचे close हुआ है मतलब दोस्तो important point के नीचे close हो गया है अगर यहां से उसने breakout दिया एक single candle में तो उसको उसी के लेवल के उपर मतलब इस लेवल के ऊपर ही क्या करना था close होना था तो वो इस लेवल के नीचे आके close हुआ है तो expectation के हिसाब से stock दोस्तो हमें momentum calculate में अराम से 3550 रुपे के लेवल तक भी दिखा सकता है क्योंकि उपर जाने की उतनी chance stock की नहीं देखने को मिल रही है जितने नीचे आने की क्योंकि नीचे तो देश्तो एक तो important लेवल के जो लेवल है वहमें calculate में दिखा सकता है तो हम इसको इस recording क्या कर सकते हैं buy करके चल सकते हैं तो क्या है लेवल वो update कर देते हैं तो दोस्तो लेवल की अगर मैं बात करता हूं तो proper तरीके से levels को note करीगा calculate में दोस्तो अगर यह stock हमें 3570 पे मिलता है तो हम buy करेंगे वो short करेंगे और 3550 का हम क्या करेंगे target लेंगे जो होगा 20 point के आसपास का इस हिसाफ से दोस्तो position बनाईएगा आप लोग stock में अब चलते हैं दोस्तो अगले point के तरफ दोस्तो वो point है हमारा profit guru एफेंडो call का telegram channel जहांपर daily basis पे से bathroom option के call आप लोगों को provide करते हैं हमारा जो target है वो यहां पर जो है वो दोस्तो डन हो गया था अग्दर morning morning में प्रॉफिट technical analysis भी प्रोवाइट के था कि आज बेंग निफ्टी का किस टाइप का analysis हमें देखने को मिला है range देखने को यहां पर यहां देखने को मिल रहे थी तो अराम से दोस्तो मोमेंट टाइम के साब से मोमेंट को हमने capture किया तो डेली basis पे दोस्तो ऐसे bathroom level हम आप लोगों को provide करते हैं जहां पर आप ट्रेडिंग करके अच्छा कासा पसा कमा सकते हैं साथ में एक और point है अगर आपको stock market कुछ भी help चाहिए टेकनिकल हो गया fundamental हो गया swing trade हो गया long term हो गया कुछ भी चीज आपको अगर पूछना है तो आप बाकाइदा दुस्तो क्या करिएगा आप इस telegram channel में जैसे जोन हो जाओगे आपको contact number मिलेगा WhatsApp number मिलेगा और telegram का ID मिलेगा अब वहाँ पर हम से संपर कर सकते हैं हम बाकाइदा आप लोगों को दुस्तो reply देंगे आप जो भी चीज पुछोगे और इसका आप से कोई भी चार्ज नहीं लेंगे ठीक है तो link इसका नीचे के चलिए अब हम SL जान लेते हैं तो स्टॉक के SL के अगर मैं बात करता हूँ अगर हम इसको 3570 से short करेंगे तो लगबख 3580 का भी SL लेके चलेंगे इस हिसाब से में स्टॉक में पोजिशन बनाने वाले हैं अब चलते हैं दोस्तो सेकेंड स्टॉक के उपर दोस्तो हमारा सेकेंड स्टॉक जो है वो है एशेन पेंट लिमिटेट का एशेन पेंट के अगर मैं बात करता हूँ तो स्टॉक में हलकी सी गिरावट के साथ 321 रुपे 20 पैसे पर क्लोज हुआ प्रीवेस क्लोज था 322 रुपे और ओपन होता है 322 रुपे 65 पैसे हाई लोग आते 321 रुपे 10 पैसे का असपार वहीं देखेंगे तो स्टॉक का जो वॉल्यूम था वह 10,13,000 कॉंटिटिटी का में देखने को मिल रहा मतलब काफी अच्छा कासा मोमेंटम हमें स्टॉक में देखने को मिला है अब इसके भी टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं कल के कर दो ले क्या मोमेंटम मिलेगा यह देख लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों एशन पंचा चैट में आहिए अपटे में सब सबसे पहले कि यहां से काफी बड़ी गिराबट आपको देखने को मिल रही इस point से आप देख सकते हैं काफी बड़ी profit booking आई काफी बड़ी गिराबट आई और stock नहीं यहाँ पर लेके support बनाया और आज की date में stock ने पहले क्या किया यहाँ से काफी बड़ी गिराबट दिखा यहाँ से दोस्तों support बनाया करीबन 3250 रुपे के level के आसपास फिर उपर गया और इसी point के इर्दगिर दोस्तों फिर से वो गया ठीके लगबग वो point था हमारा 3325 रुपे के आसपास फिर profit booking आया फिर उपर जाने की कोशी और फिर यहाँ पर breakout मिला लेकिन दोस्तों वो इसी level के पास गोमते रहा ठीके जो 3325 रुपे का level था ना वहीं पर गोमते रहा यहीं पर गोमते रहा उसके साथ फिर इसमें breakdown आया breakdown के बाद फिर नीचे आने के बाद फिर उपर जाने की कोशीश लेकिन जब तक market बंद हो गया तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है दोस्तों कि जो इसका एक range हम बोल सकते हैं range मतलब दोस्तों 3350 रुपे के level से लेके 3325 रुपे तक का यह 25 पॉइंट का जो है वो stock का एक range देखने को मिल रहा है मतलब आप देखे यह 25 और यह 50 का लेवर यह range ठीके यह range में जब तक stock रहेगा जब तक दोस्तों वो comfortable जो है वो बिलकुल भी समझेगा नहीं comfortable इसको feeling बिलकुल भी नहीं आएगी अंदर जाएगा ठीके फिर नीचा आने की कोशिश करेगा फिर अंदर जाएगा फिर नीचा आने कोशिश करेगा और इस type में बड़ी गिरावट भी हमें देखने को मिल सकती जैसे यहां से बड़ी गिरावट आईती यहां से भी बड़ी गिरावट वो तो यह जिए तेजी ने समय लिया ना अगर वो यहां कहीं से जाता न तो फिर वो पूरे मार्केट में ऐसा गिरता हमें एम पैटन बनाते हुँ दिखता ठीक है तो वो जब भी रेंज में जाएगा दोस्तो बिलकुल भी उसको पसंद नहीं आएगा उसको एक सिंगल वे में क्या करना पड़ेगा दोस्तो ब्रेक आउट देना पड़ेगा तो हम इसी according stock को short करके चलेंगे अगर कल stock में और गिरावट आती है तो हम बढ़िया से फाइदा उठाएंगे और शौट करके चलेंगे और अराम से profit निकालेंगे तो क्या है level वो update कर देता हूँ तो प्रॉपर तरीके से इसके भी levels को note करेंगा कल की date में दोस्तो अगर ये stock हमें 3310 पर मिलता है तो इसको हम बढ़िया से short करेंगे लगबग लगबग दोस्तो 3290 का target लेंगे ठीके ये भी मिल सकता है और लगबग 3320 का जो है वो SL लेके चलेंगे इस सिसाब से हम Asian paint में क्या करेंगे हमारी position बनाके चलेंगे किस टाइब के आपका technical analysis बोल रहा है या आपके जो भी financial advisor या broker करें वो भी किस टाइब से आपको commentary दे रहे है और साथ मैं एक और important point बताना चाहूंगा दोस्तो दोनों stock में दोनों level में मैंने target तो आपको provide कर दिया है तो target का बिल्कुल भी weight ना करें कभी कभी क्या होता है 25 परसे 50 परसे से दोस्तो target मीस हो जाता है इसके करण stock reversal देखिया तो cost पर आ जाता है या cost के भी नीचे जाके SL trigger करता है तो इससे अच्छा ये कि आप जिसी position बनाओ target से पहले आपको जितने भी point का profit मिल रहा हो 2 point का 5 point का 10 point का 15 point का आप उसको book कर लो फिर उसके बाद target हीट हो ऐसे हीट हो आपको कोई भी मतलब नहीं होना चाहिए क्योंकि आपने तो अपना profit book करके निकल गए इस type का profit book करना अगर आप सीख गए तो दोस्तों आप लोगों को बिल्कुल भी loss नहीं होगा इस चीज को लेक कर चलेगा नहीं तो क्या होता है टार्गेट का वेट करें टार्गेट हीटे नहीं हो पाता है जितना profit दिख रहा है उतना भी साथ में लेकर चले जाता है तो यह चीज को जरूर यूज करिएगा दोस्तों और इस वीडियो को फटा पट से लाइक करेगा चैनल को सस्क्राइब वेटरिंग अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं तो थैंक्यों दोस्तों